हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं क्लास टेन का ट्रिग्नोमेट्री एक्सरसाइज 8.2 का क्वेश्चन नंबर वन करूंगा। इसमें पांच क्वेश्चन है, one two five. Question number one का वन है sine sixty degree cos thirty degree plus sine thirty degree cos sixty degree का इसका वैल्यू निकालना है। इवैल्यूएट क्या करना है इसको, इवैल्यूएट इवैल्यूएट करना है सबको। ये सब क्वेश्चन दिया हुआ है। तो अब देखते हैं, ये मेरा टेबल है, इसमें सिर्फ साइन कॉस और टेन हमने लिया है। अगर कॉसेक सेक या कॉट आएगा तो इसका रिवर्स करके अपोजिट करके हम इसका वैल्यू ले सकते हैं। साइन का वैल्यू जैसा कि हम कल बताए थे अपने वीडियो में कि कैसे निकालते हैं, तो zero one by two one by root two three root by two one. Cos में उसी को रिवर्स कर देते हैं, जो फर्स्ट पोजीशन पर है उसको लास्ट में कर देते हैं। सेकेंड पोजीशन को वन यहाँ लिख दिया, रूट थ्री बाई टू यहाँ लिख दिया, वन बाई रूट टू यहाँ लिख दिया, वन बाई टू यहाँ, और जो सबसे फर्स्ट में वो लास्ट में चला जाता है। और टेन निकालने के लिए साइन बाई कॉस का वैल्यू डाल करके इसको पुट कर देते हैं। ये कल के वीडियो में मैंने दिखाया था जो कैसे हम trigonometric value of different angle हम निकाल सकते हैं। अब इसी के आधार पर ये जो क्वेश्चन है 8.2 का जितना एक्सरसाइज का क्वेश्चन है उस सब में ट्रिग्नोमेट्रिक एंगल के वैल्यू के आधार पर क्वेश्चन दिया हुआ है। अब sine sixty degree, sine sixty degree कितना है, रूट थ्री बाई टू, इसमें वैल्यू पुट कर देते हैं, root three by two. Cos thirty degree, cos thirty degree कितना, ये भी रूट थ्री बाई टू है, multiply root three by two कर दिया, साइन सिक्सटी का वैल्यू डाल दिया, कॉस थर्टी का वैल्यू डाल दिया, प्लस का प्लस दिया, साइन थर्टी, साइन थर्टी है one by two, one by two डाल दिया, into cos sixty one by two, cos sixty भी वन बाई टू है, यहाँ सिक्सटी डिग्री है, कॉस है वन बाई टू, इसको वन बाई टू डाल दिया। ये हो गया root three into root three only three, root three का स्क्वायर हो जाएगा तो स्क्वायर से रूट ख़त्म हो जाएगा तो रूट हो गया टू इंटू टू फोर हो गया, राइट। अब ये क्या है, वन इंटू वन वन हो गया, टू इंटू टू फोर हो गया, फोर फोर का सेम डिनोमिनेटर का एलसीएम क्या हो गया, फोर हो गया। फोर में फोर से डिवाइड किया वन, वन से थ्री को मल्टीप्लाई किया थ्री ही होता है, फिर फोर से फोर को डिवाइड किया वन, वन को वन से किया ये वन होता है, ठीक है। अब ये हो गया four by four equal to one, ये मेरा आंसर हो गया।
राइट। अब सेकेंड क्वेश्चन है two into tan square forty five, two डाल दिया, टू का into tan square forty five, tan forty five कितना है वन, तो ये वन का स्क्वायर हो गया, ठीक है, इतना के लिए इतना हो गया, प्लस क्या कर दिया cos square thirty, cos square thirty root three by two, इसका वैल्यू है कॉस थर्टी का स्क्वायर है, यहाँ स्क्वायर कर दिया, minus sine square sixty, sine sixty का वैल्यू है रूट थ्री बाई टू, तो रूट थ्री बाई टू डाल दिया, स्क्वायर है इसलिए इसका भी होल स्क्वायर कर दिया। अब टू इंटू वन का स्क्वायर वन ही होगा, तो two into one is equal to two plus root three का स्क्वायर सिंपल थ्री हो जाएगा, root three into root three तो थ्री हो गया, और टू इंटू टू का स्क्वायर फोर हो गया, माइनस ऐसे ही रूट थ्री का स्क्वायर हो जाएगा थ्री और टू स्क्वायर हो जाएगा फोर, ये माइनस और ये प्लस कैंसिल हो गया, इसका आंसर टू हो गया, राइट। अब थर्ड क्वेश्चन है cos forty five, cos forty five कितना है वन बाई रूट टू, यहाँ डाल दिया one by root two by कर दिया। सेक थर्टी, कॉस का उल्टा होता है सेक, इसका उल्टा क्या है थर्टी है कॉस का उल्टा, तो सेक हो जाएगा two by root three, two by root three plus cosec thirty, cosec होता है साइन का उल्टा, उसका थर्टी कितना हो जाएगा, साइन थर्टी है वन बाई टू, तो कॉसेक थर्टी हो जाएगा टू, राइट। अब इसको कर देंगे वन बाई रूट टू, नीचे क्या करेंगे एलसीएम ले लेंगे, यहाँ वन मान सकते हैं, तो यहाँ रूट थ्री कर दिया, रूट थ्री में रूट से डिवाइड होगा वन होगा, वन को टू से मल्टीप्लाई होगा टू हो गया, प्लस का साइन दे दिया, रूट थ्री को रूट थ्री से डिवाइड, वन से डिवाइड करेंगे तो रूट थ्री होगा, टू से मल्टीप्लाई करेंगे टू रूट थ्री हो गया, ठीक है। अब इसको क्या करेंगे one by root two divide करेंगे तो रेसिप्रोक मल्टीप्लाई होकर रेसिप्रोकल हो जाएगा, इसको मल्टीप्लाई कर दिया, ये रूट थ्री यहाँ two plus two root three, सिर्फ कैलकुलेशन है करना, अगर वैल्यू मालूम है डिफरेंट एंगल्स का वैल्यू डाल के राइटली ये कैलकुलेशन करना है सही सही, और उसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब ये हो गया रूट थ्री और ये क्या हो गया? Root two into two plus two root three, जैसा है वैसा ही कर दिया, रूट टू कर दिया, टू प्लस रूट थ्री कर दिया। अब ये हो गया कितना? रूट थ्री। अब नीचे क्या करेंगे इसको? रूट टू है ही, इस टू में क्या करेंगे? इंटू टू कॉमन ले लिया दोनों में, तो ये टू हो गया। और ये इसको रिवर्स कर देंगे, इसको रूट थ्री पहले लिखेंगे, रूट थ्री और प्लस वन, ठीक है। इसमें क्या करेंगे, टू कॉमन ले लिया तो पहले इसको लिख लेते हैं रूट थ्री को से, इसलिए कि बाद में अगर इसको रेशनलाइज करेंगे तो माइनस के साइन में थोड़ा दिक्कत होगा। अगर ऐसा नहीं भी करने से होगा, लेकिन ये थोड़ा इजी पड़ेगा, इसलिए इसको ऐसा कर देते हैं। अब ये रूट थ्री, रूट टू का रूट टू है, इंटू टू है, है ना, और इसमें ये ले लिया तो रूट थ्री और इसमें से root two, root two three में से टू निकल गया तो रूट थ्री और टू में से टू निकल गया वन, ये हो गया। अब इसको क्या करेंगे, रेशनलाइज कर देंगे, Root three by root two है ही, टू मेरा है ही, root three plus one. Rationalise में हम जानते हैं कि जो साइन नीचे रहता है उसका बीच का अपोजिट साइन देते हैं, जिससे कि ये A square minus B square के फॉर्मूला पर आ जाता है। अब इसको क्या करेंगे, root three minus one, root three minus one से मल्टीप्लाई कर दिया, ये हो गया three into three, root three into root three, ये थ्री हो गया, और root three into one minus root three, ठीक है। अब नीचे क्या हो जाएगा, नीचे है रूट टू है ही मेरा, ठीक है, इंटू टू है ही, A square minus B square, तो A square minus B square क्या होता है, A square minus B square, A plus B into A minus B, A plus B into A मानते हैं रूट थ्री को, बी मानते हैं वन को, तो रूट थ्री प्लस वन क्या हो गया, ए प्लस बी और A minus B, A plus B A minus B क्या होता है, A square minus B square होता है। उसके आधार पर हमने क्या किया, ये दो तो यहाँ रूट टू है ही, ये टू है ही, इसको क्या कर देंगे, रूट थ्री का square A square minus B square, A square, right. अब ये क्या हो गया, three minus root three by कितना हो गया, रूट टू इंटू टू और रूट थ्री का स्क्वायर हो जाएगा तो सिंपल थ्री हो जाएगा, और माइनस क्या हो जाएगा, माइनस वन, वन स्क्वायर का वन स्क्वायर। ये मेरा क्या हो गया, रूट टू यहाँ है, ये टू यहाँ है, और A square minus B square, तो ए माइनस बी यहाँ लिख दिया। ठीक है, अब क्या हो गया question, three minus root three by root two into two और three minus one into two. अब रूट हटाने के लिए नीचे रूट आना नहीं चाहिए रेशनलाइज करने के लिए, इसलिए इसको क्या करते हैं, रूट टू से ऊपर और नीचे दोनों मल्टीप्लाई करते हैं, जिससे कि नीचे का रूट हट जाए। ये रूट अब क्या हो गया, ये हो गया, ये हो गया थ्री, इससे इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, three root two three into root two, three root two minus का minus root three into root two root six. ठीक है, अब ये क्या हो गया, ये दो टू का, ये दो टू का हो गया टू हो गया, इंटू टू हो गया, इंटू टू हो गया, इक्वल टू क्या हो जाएगा, three root two minus root six by eight, two into two into two, यही आंसर है मेरा। तो इसमें क्या करना था, पहले कॉस इस फोर्टी फाइव का वैल्यू डाल दिया, इस दोनों का वैल्यू डाल दिया, ये प्लस कर दिया यहाँ, फिर इसको रेसिप्रोकल कर दिया, ये थ्री है, ऐसे करते करते यहाँ आए, यहाँ पर रेशनलाइज कर दिया और यहाँ फिर कर दिया। ये मेरा आंसर है।